हे दिस यूर फ्रेंड सिप्सेलर सलीम मैसलें फ्रेंड से लिए मैं सी शेलिंग N-Sips प्लीज वाच वीडियोज और आपको सब्सक्राइब बोश्थ यूट्यूजल हेलो गाइज वेलकम बैक टू माई यूट्यूब चैनल शिपसेलर सलीम तो फ्रेंड्स कुछ लोगों के कोश्यन आयते डिय मी कूर्स की बारे में बताने के लिए क्या क्या होता है कैसे अड्मिशन है क्या फीस है क्या प्रोसीजर है क्या क्वालिफिकेशन चाहिए तो गाइ तो guys start करते हैं तो सबसे पहले जो DME का full form होता है वो होता है diploma in marine engineering और कुछ colleges में इसको TME भी बोलते हैं मतलब trainee marine engineering course guys ये जो course होता है इमारा ये two years का होता है four semesters का और जो इसकी approx fees है वो है four lakh to five lakh बाकि अलग अलग colleges में different different fees होगी आपकी तो guys आप eligibility की बात करते हैं तो qualification आपकी क्या होनी चाहिए यहाँ पे देख सकते हैं मेरी स्क्रीन पे diploma holder in mechanical marine novel architecture electrical and electronics engineering degree with 50 marks और English में आपका 50% होना चाहिए 10th और 12th में और guys आपकी जो maximum age दिये ये course के लिए वो है 22 years तो जब भी आप ये course करो तो आपकी 22 years से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए medical standard की बात करें तो guys same आपका भी DG shipping approved doctor से medical होगा no color blindness I 6 by 6 या 6 by 12 इस से ज़्यादा नहीं और friend selection की बात करें तो जो आपने exam दिया होगा यहाँ का written exam होगा college का उसके according और आपका 12th और diploma का जो marks होगा उसके according merit list बनाई जाएगी तो उसके according आपका selection होगा फिर guys अगर हम career part की बात करें तो आपका friend सबसे पहले two years की training होगी college में उसके बाद आप M.U. class 4 part examination clear करोगे फिर आपका six month का जो है आप C service करोगे आप C service करने के बाद आप class 4 का exam दोगे class 4 exam आप clear करोगे फिर आपकी joining होगे as a third engineer फिर आपको 12 month की C service चाहिए 12 month की C service complete करने के बाद जो है आप जो है 4 month का M.U. class 2nd का course करोगे M.U. class 2nd clear करोगे फिर आप second engineer में join करोगे फिर आपको 18 month की C service चाहिए उसके बाद 2 months का course करके आप class 1 का exam clear करोगे और आपका जो है selection हो जाएगा आप जो है chief engineer बन जाओगे फिर गाइस college की बात करें तो यहाँ पे चार colleges है जिनकी नाम आप मेरे screen पे देख सकते हैं तो गाइस पहला college है S.A.M.S. Southern Academy of Maritime Studies यह अच्छा college है यहाँ पे आपको एक ship मतलब ship का structure भी दिया हुआ इस college में है तो गाइस अगर आपको यह admission लेना है तो आप मेरे screen पे देख सकते हैं यहाँ पे number है for admission 914442269050 आप इस number पे call कर सकते हैं और यहाँ पर भी देखे numbers भी दिया है अगर number नहीं लगता है तो यहाँ पे email भी दिया हुआ है आप email पर भी contact कर सकते हैं फिर guys हमारा दूसरा college आता है वह combator marine college तो guys यह combator में हैं और यहाँ पे भी आपको एक ship का structure मिल जाएगा यह भी एक अच्छा college है आप यहाँ से भी यह DME का course कर सकते हो और अगर आपको कोई inquiry करनी हो तो यहाँ पे guys phone number देखिए दिया हुआ इस screen से आप ले लिजे email भी दिया हुआ है आप यहाँ से contact कर सकते हो तो guys तो हमारा third college आता है वो है V.E.L.S. University तो guys यह university है यहाँ पे बहुत सारे courses है तो यहाँ पे marine के भी courses होते है तो यहाँ से भी आप DME या TME का course कर सकते हो और आप मेरे screen पे देखिए admission help line number दिया 003 0111 222 तो आप इस number पे call कर लीजेगा और इस number पे आप admission के बारे में post सकते हैं फिर guys last हमारा आता है यहाँ पे marine foundation तो यह भी एक college है जो की चैन्नई में ही है तमिल नाडू में है तो guys यहाँ पे भी एक छोटा सा ship का structure है जो आप मेरे screen पे देख सकते हैं यह भी एक college है जहाँ से आप DME और TME का course कर सकते हैं और आपको कोई admission के इंकरी करना हो यहाँ पे head office का address दिया हुआ है phone number है, mobile number है, email दिया हुआ है आप यहाँ से contact कर सकते हैं तो guys अब हम बात करेंगे DME का अगर आप course करते हो तो आपकी rank क्या होगी तो friends जैसे ही आप B.T.E.C. करते हो या GME करते हो तो वैसे ही अगर आप DME का course करोगे तो आपकी जो starting rank होगी first rank होगी वो होगी DME की, trainee marine engineering बस difference थोड़े ही बहुत होता है B.T.E.C. 4 years का होता है वो after 12 कर सकते हैं DME 1 years का होता है उसमें आप B.T.E.C. करने के बाद करते हैं और DME आपका 2 years का होता है जिसको आप किसी diploma course के बाद diploma in marine engineering का course करते हैं और बागी आपका जो rank होगी, salary होगी वो सब same होगी, उसमें कोई difference नहीं होता है लेकिन guys मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि ये जो course है ये sponsored course नहीं है जैसे कि B.T.E.C. DME course अगर आप करोगे तो उसमें आपको पहले से sponsorship मिल जाती है लेकिन इस course के लिए ऐसा नहीं है आप course कर लो उसके बाद अगर company आती है तो आपको placement मिलेगी ने तो आपको wait करना पड़ेगा या फिर agent का सहरा लेना पड़ेगा या पैसे दे करके जाना पड़ेगा तो वो depend करता है college पे तो मैंने मतलब google पे search किया था कि क्या कौन कौन से college ये course कराते है तो बहुत सारे dg approved college है बट जो मतलब मुझे details मिली सिर्थ इन चार college की details मिली है जो कि dme का course conduct कराते है तो guys और ये actually dme course ज़्यादा कोई करता नहीं है maximum कोई btech marine engineering करता है या फिर dme का course करता है बट मुझे question आए दे कुस लोगों के कि dme के course के बारे में बताईए कैसे होता है इसलिए मैंने ये video बनाईए तो अगर किसी को dme का course करना है तो वो इन चारो college पे जो है contact कर सकता है मैं video के description में इन चारो colleges का website का link दे दूँगा आप उस website पे जाके और मैंने video में भी उनके address mobile numbers, telephone number, email सब दे दिये आप contact कर लीजिए वहाँ का क्या process है सारा admission का और वो सब आप देख लीजिए तो guys अगर video पसंद आया हो तो video को like करिए वीडियो को जादा से जादा शेयर करिए और कोई doubt हो तो video के नीचे comment करके जरूर पूछिए और guys जो लोग channel पे नए हैं और channel को subscribe कर लें और notification bell icon को भी प्रेस कर दें और video के description में मेरे instagram का link है instagram पे जाए मुझे follow करें और वहाँ पर भी आप अपने कोई भी doubt हो तो आप मुझे पूस्ट सकते हैं तो guys आज की video में बस इतना ही है मिलते हैं next video में stay home, stay safe